मैं उस्क लामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट अंचकल दोपहर करिब साढ़े बारा बजे के असपास मुंब्रा रिलवे इस्टेशन के पास एक आटो चालक पर धार धार हतियार से एक पान पट्री चलाने वाले दो लोगों ने हमला कर दिया है इन लोगों क नाम आरिफ और अहद बताया जा रहा है ये दोरों मुंब्रा रिलवे इस्टेशन के सामने जीवन वाक के रहने वाले हैं और जिस आटो चालक पर वार हुआ है उसका नाम जुल्फिकार संसुद्दीन मंसूरी 22 साल है हर रोज की तरहां जुल्फिकार आटो चालक लेकर पीचे और उपर की तरफ वार लगे हैं गनीमत ये रहे कि वक्त रहते कुछ लोगों ने बचाव किया नहीं तो कुछ भी हो सकता था जुल्फिकार को कई टांके भी लगे खड़ा था वहां पर एम पर लाइन में खड़ा था पहले नंबर पर खड़ा था तो आरिफ नाम क तुरूं आता है दो मिनट में फिर बात पोचता है जा हूं मैं मना करता हूं न तो वी लिदेने लगता तो मैं पूछा गाली की हूं दे रहा है मैं कुछ बोला नहीं काली तो नीकाल के मारने लगता तौ मारा प्रीटी मेर पपली में ku बेचा लेती है दूसरी पार फिर लड़के लोग के अता है छार-पांच लोग को चापर विपर लेक्षा मेरे को अके फिर मारता है दोसरी बाइब हमला करने तो चार-पांच लोग थे बाकी मारा दो लोग ने खाले आरिफ ने आद ने दो लोगों ने मेरे को मारा चापर लेकिया देता बड़ा चाकूता उससे वो चलाया ना तो में पीछे अड़ गया तो फिर में फाइड मारा लाद बित मारा मेरे वहां पर यम पर सबके सामने केमरा भी लगे वहां पर चेकर सबके सामने मारा रहा है जी मैं कंप्लेट डाला हूं फायर पुलिस इसको डूंड रहे है वो फरार चल रहा है वहां से बाग गया एंगेट से और वो मिल गया जीवनबाग गली से मिला है आद आद को पकड़ के बोते से मारा हाथ बिद मारा पसली पसली पे चोटाया मैं एक सरावी कराया हूं दर इसकार ने इसकी शिकायत मुंबरा पुलिस टेशन में की है 324, 534 के तहट मामला दर्ज किया गया है जिसमें एक आरूपी गिरफतार है और दूसरे की तलाश जारी है तो तमाम खबरों क को जानने के लिए देखते रहिए प्रहाटल के लिए प्रहाटल के लिए